ना ये एक असर्शन एंड रीजन टाइप के क्वेश्चंस है। Given below are two statement, one is labelled as assertion A and other is labelled as reason R. अब आपको बताना है, ये ऑप्शंस बताना। असर्शन देखते हैं। The diameter of colloidal particles in solution should not be much smaller than the wavelength of light to show Tyndall effect. देखिए ये स्टेटमेंट इज करेक्ट, एकदम करेक्ट है। ये आपको अगर आप मेरी सरफेस केमिस्ट्री की जो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की वीडियोस बनाई हुई है, जो पहली सबसे पहली बनाई हुई थी, उसमें बहुत देर तक समझाता रहा था, उसमें उसको जरूर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये समझें कि ये करेक्ट स्टेटमेंट क्यों। देखिए आप मैं ये बोले कि जो आ, लाइट स्कैटरिंग हो रही होती है, ठीक है, वो बेसिकली आपके जो डायमीटर है पार्टिकल्स का, देखिए क्या होता है, आपके तीन तरह के लिक्विड हैं, ठीक है, आपका सिंपल प्रॉपर सॉल्यूशन हो गया या आपका सस्पेंशन हो गया, इस तरह से, मतलब कि बेस्ड ऑन साइज ऑफ जो पार्टिकल्स होता है, ठीक है। इसमें थोड़े मोटे हो गए, लेट जस्ट सपोज इसमें थोड़े और मोटे हो गए, ठीक है, थोड़े, मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ पत्थर डाल दिए इसमें, लेकिन in comparison to the speed जो वेवलेंथ है आपकी लाइट की, उनके अकॉर्डिंग ये डायमीटर है। अब देखिए छोटे जब लाइट आ रही है तो इसमें स्कैटरिंग थोड़ी सी कम होगी, ठीक है, कुछ लाइट्स क्रॉस भी कर जाएँगी, इसमें थोड़ी सी स्कैटरिंग ज़्यादा हो जाती है, कुछ इसमें अभी भी निकल जाती है, लेकिन इनमें जब थोड़ा कंपेरेबल होता है या थोड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं, इसमें ज़्यादा स्कैटरिंग हो जाती है। समझ में आया? तो इसका मतलब ये क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट। पहली बात तो जो कोलोइडल पार्टिकल्स हैं, जो टिंडल इफेक्ट है, उसमें जो स्कैटरिंग होती है लाइट की, वो वेव, पहली बात तो पार्टिकल्स की जो डायमीटर है या उनके साइज है उस पर डिपेंड करता है। एंड अगेन वे वेवलेंथ जो लाइट है उससे भी कुछ ज़्यादा छोटे नहीं होने चाहिए, कंपेरेबल थोड़े होने चाहिए, थोड़े से बड़े हो जाएं, थोड़े छोटे हो जाएं, इक्विवेलेंट हो जाएं, तो उस पर ज़रूर डिपेंड करता है। समझ में आया? This is a correct state. दूसरा, light scatters in all direction when the size of particle is large enough. This is correct, अभी मैंने आपको समझाया, तो रीजन यही है, क्यों? क्योंकि जो छोटे पार्टिकल्स होंगे या वेवलेंथ से भी छोटे पार्टिकल्स हो जाएंगे तो भी क्या हो जाएंगे, मोस्ट ऑफ द लाइंस है ना विदाउट एनी स्कैटरिंग पास हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती। इसी वजह से क्या होता है गाइस, जैसे आपने देखा होगा, आप बहुत ही क्लियर पानी को लें और उसके बीच ग्लास में अपने क्लियर पानी को लें और लाइट डालें, तो आपको चार उसके पूरा क्रॉस दिख जाएगा अपोजिट, मतलब समझ रहे ना, आप उसके अंदर से पूरा बाहर तक देख सकते। लेकिन जैसे जैसे उस पानी में गंदगी बढ़ती है, गंदगी बढ़ने से मतलब क्या हो गया, जो डायमीटर है वो बढ़ती जा रही है आपके इस पानी के पार्टिकल्स की, तो आपको बाहर कम अंदर का ज्यादा दिखना लग जाता है, समझ रहे? अंदर से मतलब ये हैम्पर करने जाती है लाइट, क्यों?
यहाँ का आप क्यों देख सकते थे इसमें? क्योंकि लाइट यहाँ तक पहुँच रही है। लेकिन इसमें क्यों नहीं देख पाते? क्योंकि लाइट इज गेटिंग स्कैटर्ड, बहुत थोड़ा थोड़ा देख पाते हो कभी कभी। लेकिन जब बहुत ही ज़्यादा गंदा पानी हो जाता है तब बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है देखना, because light gets scattered in all direction if particles are large enough. ठीक है, सो इसमें क्या हो गया, जो आपका ऑप्शन है, option number three is your correct answer. समझ में आया गाइस?